दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके भी मैसेंजर से कोई कॉल नहीं हो रहा है, वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल नहीं हो रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, अगर आपके मोबाइल में भी मैसेंजर में वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल की प्रॉब्लम आ रही है, किसी को भी वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल नहीं हो रहा है, तो सबसे पहले गाइस आपको करना क्या है, सिंपली आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। मोबाइल के सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जो है यहाँ पर एक ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है और इसके बाद आपके मोबाइल की सभी एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर गाइस आपको मैसेंजर एप्लीकेशन को ढूंढना है। यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करके यहाँ से आप मैसेंजर ऐप को सर्च कर सकते हो। यहाँ पर गाइस आपको मैसेंजर एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगी। मैसेंजर एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन का फोर्स स्टॉप और क्लियर डेटा सबसे पहले आपको कर देना है। क्लियर डेटा पर क्लिक करने के बाद क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक करके ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइस यहाँ पर फोर्स स्टॉप भी कर लेना है और यहाँ पर गाइस आपको ऐप परमिशन का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर ऐप परमिशन पर क्लिक करने के बाद अगर आपकी इस एप्लीकेशन की कैमरा की परमिशन अगर अलाउ नहीं है तो यहाँ पर आपको जो है कैमरा वाला ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद परमिशन को यहाँ से अलाउ कर देना है। और इसके बाद यहाँ पर गाइस आपको जो है यहाँ पर टेलीफोन का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करने के बाद इसकी परमिशन को भी चालू कर देना और यहाँ पर कॉन्टैक्ट की परमिशन को भी यहाँ पर आपको अलाउ कर देना और यहाँ पर इस तरीके से माइक्रोफोन का परमिशन को भी चालू कर देना है। और ये सारी परमिशन चालू करने के बाद यहाँ से आपको बैक आना है। और इसके बाद गाइस फिर भी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है तो आपको प्ले स्टोर में जाने के बाद मैसेंजर ऐप को सर्च करना है। और दोस्तों प्ले स्टोर से मैसेंजर एप्लीकेशन में अगर आपकी कोई अपडेट आई है तो अपडेट पर क्लिक करके आपको इस एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है, आपको इसे कम्प्लीटली अपडेट कर लेना है। और इसके बाद गाइस आपको जो है अपने मोबाइल में मैसेंजर ऐप को जो है ओपन करना है। और इसके बाद गाइज आप जो है मैसेंजर से किसी को भी वॉइस कॉल या फिर वीडियो कॉल करोगे तो आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आपका जो है इजीली आप किसी को भी मैसेंजर ऐप से जो है वॉइस कॉल और वीडियो कॉल कर पाओगे। तो गाइज कुछ इस तरीके से आप जो है इस प्रोसेस को फॉलो करके आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा।